हाय एवरीवन, मैं हूँ रेनू और आज आपका Gokul Kitchen में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ।
फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ बेबी शेप कैसे बनाया जाता है fondant से। अक्सर क्या होता है, जब हम व्हिप क्रीम वाली केक बनाते हैं, अगर हम थीम बना रहे हैं बेबी शावर की तो उस पर बेबी शेप बनाया जाता है तो बहुत अच्छा लगता है। या फिर सिक्स मंथ या वन मंथ टू मंथ अगर ऐसे केक हम बनाते हैं, वन मंथ बेबी केक या two month six month baby cake बनाते हैं, तो हम उसके ऊपर अगर बेबी शेप देना चाहते हैं तो कैसे बनाएंगे, तो आज मैं वो बताऊंगी। तो अगर आपके पास बचे कुचे fondant हैं, अगर थोड़े बहुत बच जाते हैं fondant, तो उसको मिक्स करके भी आप बहुत अच्छा कलरफुल बेबी शेप ला सकते हैं, बना सकते हैं। तो देखिए कितना प्यारा दिख रहा है और हर एक शेप प्रॉपर दिख रहा है, उसके हाथ से लेकर पैर, हर चीज़ बहुत अच्छे से इसमें शेप दिखाई दे रही होगी। तो आप भी ये घर पर बहुत ही आसानी से बनाकर तैयार कर सकते हैं। और मैं Homemade fondant भी बताने वाली हूँ, आज की वीडियो में नहीं बताऊंगी, नेक्स्ट वीडियो में मैं बताने वाली हूँ Homemade fondant कैसे तैयार करना है घर पे, और उससे भी मैं डिज़ाइन बनाकर आपको दिखाऊंगी। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं कि कैसे हम ये शेप तैयार करेंगे। फ्रेंड्स, उससे पहले वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ video को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और भी इंटरेस्टिंग वीडियो और ब्लॉग देखने के लिए। कि फ्रेंड्स, हमने ये लिया है fondant. तो अगर fondant ये मेरे पास मिक्स fondant है, एक वन कलर का मेरे पास नहीं है, मिक्स है, तो मैं मिक्स से ही आपको बताने वाली हूँ। और ये देखिए, जो छोटे छोटे बच जाते हैं ना अक्सर, तो वो सूख जाते हैं fondant, तो उसे हमें कैसे वापस से रीयूज़ करना है, वापस कैसे उसी टेक्सचर में लाना है जो हम मार्केट से लेके आते हैं, तो उसे हमें ऐसे मिक्स करके और ऐसे हाथों से तोड़ना है, जैसे मैं तोड़ रही हूँ, जैसे मैं दिखा रही हूँ, बिल्कुल वैसे ही आप इसे मिक्स मैच कीजिए और बहुत अच्छे से ये वापस उसी शेप में, उसी टेक्सचर में आ जाता है जैसे हम मार्केट से लेकर आते हैं। उसे अच्छे से हमें मसलना है, दोनों हाथों से मसलिए और फिर ऐसे अंगूठे से ऐसे दबा दबा के भी मसलिए, एकदम वैसा ही तैयार हो जाता है। पहले ड्राई होता है लेकिन वापस से उसी मॉइस्चर और उसी टेक्सचर का तैयार हो जाता है। तो देखिए मैंने इसे तैयार कर लिया है। ये सारे मेरे पास बचे हुए ही fondant हैं, तो मैं उसी से बनाकर तैयार कर लेती हूँ। और ये देखिए, ये है वो मोल्ड, सिलिकॉन मोल्ड जो बेबी शेप का है, और ये दो सौ से ढाई सौ रुपये का इतना छोटा सा मोल्ड हमें मिलता है। तो ये मोल्ड भी मैंने लिया हुआ है, ये ढाई सौ का मोल्ड है, इसमें कम रेंज का भी आता है, दो सौ का भी आपको मिल जाएगा। तो हमने इसमें हल्का सा मैदा डस्ट किया है, अगर मैदा है तो मैदा डस्ट कीजिए, नहीं तो फिर आप कॉर्नफ्लोर, कॉर्न स्टार्च, इन सब में से भी कुछ है तो आप यूज़ कर सकते हैं। तो हल्का सा हमें करना है उसमें डस्टिंग, ताकि जब हम इसे निकालें तो बहुत अच्छे से वो निकल जाए, नहीं तो वो कभी-कभी क्या होती है टेम्परेचर की वजह से वो चिपक भी जाता है अंदर, तो इसलिए आप हल्का सा डस्टिंग ज़रूर कीजिए। और ये जो ग्रीन वाला लिया है इसमें येलो मिक्स है, तो इसे हम अच्छे से तोड़ के और देखिए जैसे मैं मसल रही हूँ बिल्कुल वैसे ही मसल के और उसका टेक्सचर एकदम नॉर्मल कर लेना है। तो ये देखिए अच्छे अच्छे से इसे मसलना है ताकि एकदम क्लीन शेप आए, क्योंकि अगर अच्छे से आप नहीं मसलेंगे तो बिल्कुल क्लीन नहीं आएगा टेक्सचर और थोड़ा सा दरदरा या खुरदरा सा दिखाई देगा, तो वो अच्छा नहीं लगेगा। इसलिए आप अच्छे से पहले उसे मसलिए, और ये देखिए जब हम इसमें फिल करेंगे अंदर तो हमें अच्छे से इसे फैला लेना है सिलिकॉन मोल्ड को, उसके अंदर हमें इसे फिल कर लेना है अपने fondant को और अच्छे से दबा दबा के ब्रश करना है ताकि जो छोटे छोटे उसमें प्रॉपर शेप हैं आईज़ के, नोज़ के, ईयर के, वो सारे शेप एकदम अच्छे से आने चाहिए। इसलिए हमें अच्छे से दबा दबा कर ही इसे प्रेस करना है, अंदर फिल करना है। और ये देखिए मैंने इसे कट कर लिया है, तो ऊपर से आप भी ऐसे नाइफ़ से अच्छे से कट कर लीजिए ताकि जब वो निकले तो इधर उधर ऊबड़ खाबड़ कुछ ऐसा दिखाई ना दे, एकदम प्लेन अच्छा दिखाई दे। तो ये देखिए मैंने इसे बहुत ही आसानी से बाहर भी निकाल दिया है, डिमोल्ड कर दिया है। और देखिए कितना प्यारा ये लग रहा है, एकदम बेबी शेप। आप चाहे तो इसकी अगर गर्ल के लिए बना रहे हैं तो इसकी फ़्रॉक भी आप डिज़ाइन कर सकते हैं, जैसे इसकी पैंट हो गई या फिर उसके ऊपर सिर के ऊपर कुछ रिबन हो गया, ये सब भी बहुत अच्छे से बनाया जाता है। तो मैं भी वो भी आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी। और ये देखिए जो वाइट वाला बचा हुआ था वो भी मैं इसमें अच्छे से दबा दबा कर फिल कर लेती हूँ। मैं दोबारा इसे दिखा दे रही हूँ ताकि आप ध्यान से देखिए और इसे अच्छे से बनाइए। और जब भी आप बेबी शावर थीम बनाइए या one month, two month, six month baby cake बनाइए तो आप ये ज़रूर ट्राई कीजिए, बहुत ही प्यारा लगता है। केक का लुक बिल्कुल चेंज हो जाता है और बहुत ही खूबसूरत लगता है, तो आप ये ज़रूर बनाइए। फ्रेंड्स वीडियो अच्छी लगेगी तो प्लीज़ video को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और भी इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए, क्योंकि मेरे चैनल पर आपको बहुत ही अच्छी अच्छी और बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो देखने को मिलेगी। तो देखते रहिए Gokul Kitchen. और आपने मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, तो वहाँ आप फॉलो कर लीजिए। हमारे एक सब्सक्राइबर हैं प्रियंका कटकर, उन्होंने पूछा है कि अल्फ़ाबेट मोल्ड मिलता है क्या? तो जो हम ए बी सी डी की पूरी जो ए से लेकर जेड तक का जो होता है मोल्ड, जैसे आप ये देख रहे हैं ना बेबी शेप के लिए, वैसे ही सेम मिलता है सिलिकॉन मोल्ड अल्फ़ाबेट के लिए भी। तो आप डेकोरेशन के लिए, नाम लिखने के लिए आप यूज़ कर सकते हैं। हर शेप में आपको सिलिकॉन मोल्ड मिल जाता है। तो प्रियंका जी ये आपको मोल्ड बहुत ही आसानी से अल्फ़ाबेट के हंड्रेड रुपीज़ में मिल जाएंगे कहीं भी, तो आप वो ले लीजिए डेकोरेशन के लिए। प्रियंका जी जो आपने पूछा है नोज़ल के बारे में, तो ये चाइनीज़ नोज़ल है, चाइनीज़ फ्लावर नोज़ल, तो उस पर नंबर नहीं लिखा हुआ है इसलिए मैं अपनी वीडियो में बता नहीं पाई। तो अगर वैसा ही कुछ बनाना चाहते हैं और अच्छा अगर नोज़ल लेना चाहते हैं तो 46 नंबर का ले सकते हैं या एन वन नोज़ल ले सकते हैं, बहुत अच्छी उसकी डिज़ाइन आती है, तो आप वो चाहें तो ले सकते हैं। तो ये देखिए मैंने बहुत सारे बेबी शेप बनाकर रख लिए हैं। फ्रेंड्स ये देखिए कितना प्यारा लग रहा है, ये सारे बेबी कितने प्यारे लग रहे हैं। तो ये तो मैंने बचे हुए जो fondant थे मैंने उससे बताया है आपको। अगर आप रियल स्किन कलर fondant से बनाएंगे तो बहुत ही शानदार लगता है, बहुत ही खूबसूरत लगता है। और अच्छे से आप उस पर रेड कलर की fondant से ही फ्रॉक या पैंट उसके रिबन बनाइए, बहुत ही माइंड ब्लोइंग लगता है और केक का लुक एकदम चेंज हो जाता है। तो अगली बार अगर आप बेबी शावर केक बना रहे हैं तो आप ये ऐसे ज़रूर ट्राई कीजिए।
फ्रेंड्स आई होप कि आपको ये मेरी वीडियो बहुत पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ video को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और भी इंटरेस्टिंग वीडियो और ब्लॉग देखने। So thanks for watching, bye bye, thank you.